haryanavidhansabhachunav से जुड़ी बड़ी खबर है। हरियाणा में एक और गठबंधन हो सकता है। BJP और RLD का गठबंधन हो सकता है। सूत्रों के हवाले से आपको ये बड़ा अपडेट दे रहे हैं। RLD और BJP नेताओं के बीच बातचीत चल रही है गठबंधन को लेकर। सूत्रों के हवाले से आपको बड़ी खबर दे रहे हैं। दो से तीन सीटों पर RLD चुनाव लड़ सकती है हरियाणा में विधानसभा का। आपको बता दें कि छोटे दलों के साथ गठबंधन में लड़ेगी BJP. हरियाणा लोकहित पार्टी, हरियाणा जन चेतना पार्टी को BJP सीट देगी। गोपाल कांडा और विनोद शर्मा की पार्टियों के साथ यानी कि गठबंधन रहेगा BJP का। और अब RLD से भी बातचीत चल रही है। जितेंद्र चौधरी हमारे स्टेट हेड बने हुए हैं हमारे साथ लगातार। जितेंद्र, तो एक और गठबंधन की चर्चा हरियाणा में होने लगी है। RLD और BJP का गठबंधन भी हो सकता है हरियाणा में। दो से तीन सीटें RLD को दी जा सकती हैं। चर्चाएं ऐसी ही कि RLD और BJP के बीच बैठक हुई है, इस चीज को लेकर कोई बातचीत हुई है। जितेंद्र, क्या इस खबर को हम तस्दीक शुदा माने, पुख्ता माने?
देखिए, अभी मुमताज, क्योंकि इस जैसा कि हमने बताया कि जहां टिकटों को लेकर के मंथन चल रहा है कि कुछ टिकटें मंत्रियों की बदली जा सकती हैं, विधायकों की, तो वहीं सोशल इंजीनियरिंग पर भी भाजपा पूरे तौर पर ध्यान दे रही है और इस बात को भी ध्यान दे रही है कि अपने क्षेत्र के अंदर कौन-कौन से ऐसे नेता हैं जो पूरा रसूख रखते हैं अपने दम पर चुनाव जीतने को लेकर के भी, और अगर वो भाजपा के साथ आते हैं तो वहां किस प्रकार से उनका फायदा मिलते हुए नजर आएगा। RLD को लेकर के दिल्ली से जुड़े हमारे जो सूत्र हैं वो ये बता रहे हैं कि इस प्रकार की भी एक, एक जो चर्चा है वो सामने आई है कि इस तरीके से अगर भाजपा आगे बढ़ती है तो खासतौर से जो जाट समुदाय है, जो लगातार ये माना जा रहा है कि भाजपा के साथ क्या वो जाएगा या नहीं, इसको लेकर के संशय। हालांकि हाल ही में मुख्यमंत्री नायब सैनी की तरफ से पूरे गर्मजोशी के साथ ये बात कही है, कही गई है कि इस प्रकार की कोई बात नहीं है, ये केवल विपक्ष का फैलाया, फैलाया गया भ्रम है और जो जाट हो, दलित हो, वो सभी जो हैं वो भाजपा के साथ रहने वाले हैं। लेकिन अंदर खाने तमाम बातों को ध्यान में रखते हुए हो सकता है कि इस प्रकार का, को इस प्रकार का जो कोई फैसला है वो हो सके। और मुख्यमंत्री से जब ये सवाल पूछा था, मुख्यमंत्री का किस प्रकार का जो रिएक्शन था इसको लेकर के, हम चाहेंगे अगर हमारी टीम उस रिएक्शन को भी यहाँ पर सुनाए, क्योंकि इसी इंजीनियरिंग को ध्यान में रखते हुए RLD के साथ जो सीटों के शेयर को लेकर के ये बात जो है अभी तक सामने आ रही है।
जी
मुमताज
जी, हम कोशिश करेंगे कि हमारी टीम उस रिएक्शन को दिखा सके और हम तैयार हैं ये रिएक्शन, ये प्रतिक्रिया मुख्यमंत्री की दिखाने के लिए। जितेंद्र, जिसका आपने जिक्र किया, आइए देखते हैं।
मैं आपको आज बता रहा हूं, कल मेरी तोशाम के अंदर रैली थी। जाट समाज ने खुल करके दोनों हाथ ऊपर उठा करके जाट समाज ने ये कहा है, हम भारतीय जनता पार्टी को वोट देंगे, क्योंकि हुड्डा ने शोषण किया है। जाट का क्या शोषण नहीं किया? जाट का भी शोषण किया। नैरेटिव सेट कर रहे हैं कांग्रेस के लोग, जाट वोट नहीं दे रहा। क्यों नहीं दे रहा? जाट वोट दे रहा है BJP को। अरे जाट देशभक्त कौम है, वो देश के विकास के अंदर अपना योगदान देना चाहते हैं, वो हुड्डा के विकास में नहीं योगदान देना चाहते, और देश के विकास में योगदान देना चाहते हैं।
तो जितेंद्र, यही थी प्रतिक्रिया मुख्यमंत्री की जो हमने सुनाई अपने दर्शकों को, जिसका जिक्र आपने किया। और जैसे कि आपने बताया कि खास सोशल इंजीनियरिंग को जहन में रखते हुए RLD से बातचीत को पुख्ता तौर पर आगे बढ़ाया जा सकता है। केंद्र में तो RLD है ही इस वक्त पार्टी के साथ ही, अब क्या इस सोशल इंजीनियरिंग को मद्देनजर रखते हुए RLD के साथ मजबूत संभावना है वाकई BJP की गठबंधन को लेकर?
देखिए, बिल्कुल आपने बयान भी सुना होगा किरण चौधरी को लेकर के ये जो तोशाम के अंदर जो प्रोग्राम था उसका जिक्र यहाँ पर किया जा रहा था। किरण चौधरी को राज्यसभा में भेजा है, जयंत चौधरी को भी लोकसभा चुनाव के मद्देनजर जो है एनडीए के अंदर शामिल किया गया था। आप समझ सकते हैं कि ये एक मैसेज जो है वो जाट समुदाय में देने को लेकर के केंद्र से लेकर के प्रदेश तक कहीं ना कहीं भाजपा का है और मुख्यमंत्री भी पूरे गर्मजोशी के साथ एक भरोसा इस बात पर जताते हुए नजर आ रहे हैं कि जो जाट समुदाय के जो लोग हैं वो पूरे तरीके से उनके साथ होंगे, चाहे वो दलित हों, जाट हों, वो पूरे तरीके से जो है भाजपा के साथ रहने वाले हैं। इस प्रकार का एक दावा और उसका उदाहरण भी वो देते हुए नजर आ रहे हैं और उसी की बानगी में इसे अगले कदम के तौर पर कहा जा सकता है सोशल इंजीनियरिंग को ध्यान में रखते हुए कि जयंत चौधरी के साथ, RLD के साथ कोई इस प्रकार का समझौता या फिर उन्हें यहाँ प्रचार करते हुए अगर जो चुनाव के अंदर अगर देखा जाए तो इसमें कोई ताज्जुब वाली बात नहीं रहेगी।
जी। हम्म।
सीधे तौर पर इस सोशल इंजीनियरिंग पर गंभीरता से भाजपा विचार कर रही है, लेकिन ये विचार कहां तक सिरे चढ़ता है ये तमाम चीजें अभी तय होना बाकी है।
जी।
जी।
बिल्कुल सही कहा आपने, कई उतार चढ़ाव आएंगे, कई दिलचस्प गठबंधन भी बनेंगे। आगे क्या होगा हरियाणा की सियासत में, इस पर हमारी और आपकी नजर लगातार बनी रहेगी। बहुत शुक्रिया फिलहाल इस अहम जानकारी के लिए जितेंद्र आप।